ओ जिंदा है। <laughs> इस रास्ते के किनारे सब खेती है यहाँ पे गाइस, तुम देख सकते हो। कुछ लोग खेत में जा रहे हैं। मामा के गांव जाने के लिए यहाँ पे बस वगैरह कुछ नहीं है, यहाँ पे सिर्फ ऑटो रिक्शा मिलेगा, वो भी उनकी सवारी कंप्लीट होने तक वो निकालेगा नहीं, इसलिए मैक्सिमम लोग आपको रास्ते से चलते हुए दिख जाएंगे यहाँ पे। क्योंकि मेरे गांव से मामा का गांव है तीन किलोमीटर, तीन किलोमीटर तो किसान लोग ऐसे ईजिली चल जाएंगे गाइस। ज़्यादातर लोग आपको इस रास्ते पे चलते हुए दिख जाएंगे। मैं भी कई बार यहाँ पे चलते चलते आया हूँ मामा के गाँव। यहाँ पे कुछ फैक्ट्री वगैरह कुछ है। यहाँ से लेना पड़ेगा लेफ्ट। अभी एंटर कर रहे हैं गाइस गाँव में। एक छोटा सा गांव है, यहाँ की जो पॉपुलेशन है वो होंगी पाँच छः हज़ार। इस गांव के हर एक गली में सी सी रोड बने हैं, तुम देख सकते हो, इतना तो अच्छा है। यहाँ पे बकरियाँ। अभी बज रहे बारह और मैं निकल रहा हूँ मामा के खेत में। चलते चलते जाना है मुझे दो किलोमीटर खेत तक। चार पाँच साल के बाद जा रहा हूँ इस रास्ते से गाइस। काफ़ी गर्मी हो रही है, पता नहीं इतनी गर्मी क्यों हो रही है। जैसे अक्टूबर हीट होती है उस टाइप की गर्मी हो रही है यहाँ पे। अभी तक मैं डेढ़ किलोमीटर चला हूँ, अब यहाँ से मुझे आधा किलोमीटर और चलना है। सामने छोटी सी नदी है गाइस।
देखिए गाइस कितने गोरे हैं दोनों भी, ये देखिए कितने गोरे हैं, देखिए कितना गोरा है ये। मामा का लड़का है, ये मामा की लड़की। क्या लाई तू दिखा, ये क्या लाई ये? जाम्बुल बोलते हैं इसे मराठी में, हिंदी में क्या बोलते पता नहीं गाइस, तुम देख सकते हो इसे क्या कहते हैं, मुझे बताएगा कमेंट करके। कितने लाए और एक दे। यहाँ पे कुछ भैंसा गया बंधे हुए। I hope कि ये ब्लॉग आपको अच्छा ही लगेगा गाइस, क्योंकि ये ब्लॉग बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। ये रहे जंगली जानवर तीन, जहाँ से रास्ता देखे वहाँ से निकल लेते हैं, रास्ता अच्छा या बुरा वो देखेंगे नहीं। यहाँ पे हमारे मामा ने कुआं खोदा है, पानी बहुत ही गंदा है यहाँ का। ये रहा मामा का खेत, सब पत्थरों से भरा है। यहाँ पे बहुत सारे कांटे हैं, देख के चलना पड़ेगा। और ये मामा का खेत सब पत्थरों से भरा है गाइस। की फसल मुझे दिख भी नहीं रही है, बट इस खेत में कुछ अच्छी खासी फसल दिख रही है मुझे। ये देखिए, ये देखिए मामा ने झोपड़ी बनाई है बारिश से बचने के लिए। और अभी हम पकड़ने वाले फिश, जो फिश पकड़ने की जो मजा है ना भाई, कुछ अलग ही होती है। ये हमारी मामी, ये मामा का दूसरा लड़का, और एक तो आप देखिए भाई इतना गोरा है। दो किलोमीटर चला हूँ, मेरे बॉडी का सब पसीना पसीना हो चुका है, बट कोई नहीं गाइज। गाइज एक टाइप की ट्रैकिंग ही हो चुकी है मेरे लिए। बहुत सारे लोग हैं गाइज, तुम देख सकते हो फिश पकड़ रहे। ये हमारे छोटे मामा यहाँ पे फिश पकड़ रहे हैं गाइज। मैं आपको दिखाने वाला हूँ यहाँ पे फिश कैसी पकड़ी जाती है। मेरे पैर कहीं फिसल ना जाए, नहीं तो फिर मैं सीधा लेक के अंदर जाऊंगा अगर पैर फिसल गए तो। ये देखिए कैसी लाइन लगी है फिश पकड़ने की गाइस।
ये हमारे छोटे मामा यहाँ पे फिश पकड़ रहे हैं गाइस, तुम देख सकते हो। अभी एक लगी है फिश यहाँ पे, इतनी बड़ी नहीं है लेकिन दो सौ ग्राम तो होगी कम से कम।
अडीचशे ग्राम आहे. धरला लका.
निकल रहा नहीं है गाइस, निकल गई।
तोंडमध्ये.
मोठी आहे बघा नाही.
बड़ी है बहुत है गाइस, तुम देख सकते हो काफ़ी बड़ी है ये।
अर्धा किलो.
तो जिंदा है। <laughs> बहुत ही बुरी तरीके से अटक के बैठे है गाइस ये फिश। अभी जा रहे हैं बैग में, तो अभी हम जा रहे हैं दूसरे जगह पे गाइस। ऐसे चलना पड़ता है, लेकिन जो मज़ा है ना गाइस फिश पकड़ने की, मज़ा कुछ अलग ही होती है। इसी वजह से गाइस हम यहाँ पे आए हैं, अभी यहाँ पे लगाने वाले हैं। देखिए डाल दिया अंदर, अब यहाँ पे लगनी चाहिए गाइस। दो घंटे हो चुके हैं यहाँ पे, अभी तक तो फिश मिली नहीं है, लेकिन अभी मुझे लगी प्यास तो मैं जा रहा हूँ पानी पीने। पानी कहाँ पे मुझे नहीं पता, रास्ता कहाँ से? ये देखिए रास्ता, अगर पैर फिसल गए तो फिर लग गए। ऐसे रास्ते से जाना पड़ता है गाइस। हाँ यहाँ पे पानी है पीने का, बहुत ही छोटा सा झरना है, झरने का पानी पीने की मज़ा कुछ अलग ही होती है
मला खाली बसा होता.
गाइस। ये पानी पीने का, अंदर केकड़ा है गाइस, केकड़ा देख सकते हो तुम। पानी पीने के लिए बनाया गया है गाइस तालाब के नीचे। ये पानी कैसे पीने का, पी ले। अब ये पानी पी रहा है, जैसे पिएगा अपन भी वैसे पियेंगे गाइस। ये हाथ से पी रहा है या ऐसे पानी पीना पड़ता है यहाँ पे गाइस। ये पानी प्योर फिल्टर है, zero point eight percent pure filter पानी है गाइस। ये ज्वारी की रोटी और चटनी है, ये खा रहे हैं यहाँ पे। बहुत सारे लोग यहाँ पे बकरियाँ चरा रहे हैं गाइस। हमारे मामा ने पकड़ा है केकड़ा, इसकी तंदूरी बनाएंगे गाइस। और ये दूसरा,
असं डर खाते.
मुझे डर लगता है भाई काट बीट लेगा तो छोड़ेगा नहीं हो।
असं धरी सोडायला सोड. सोड.
डायरेक्ट धरा सेवाला
या दिदी इकडे
धर आता म्हणजे दाबून धर, लांग्या दाबून धरायचं, काहीच चावू ना काय करणार, धर दाबून एक सोड हे हात.
अगर एक काट लिया तो लग गए। दो मिले यहाँ पे, एक बहुत छोटा है।
छोटा है काहीच चावू ना काय करणार, दाबून धर हातामध्ये धर दाबून.
दबान झाला मग.
मामा और ढूंढ रहे केकड़े, केकड़े ढूंढ रहे गाइस, केकड़े पकड़ेंगे अभी, बड़े वाले नहीं है। मामा इधर है। यो ये चार, हमारे पास कैरी बैग कुछ भी नहीं है, अभी इसके अंदर डालेंगे।
त्याच्यावर टाकू ना.
अब इसकी तंदूरी बनाई जाएगी। ये देखिए मामा ने और एक पकड़ा है गाइस। गाइस मच्छी तो नहीं मिल रही है, लेकिन हमको अभी मिल रहे केकड़े, क्योंकि हमारे मामा बहुत एक्सपर्ट है गाइस केकड़े पकड़ने में। अभी हम जा रहे हैं केकड़े पकड़ने के लिए। हमको अभी तक चार पांच केकड़े मिले गाइस। अगर आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा तो इस ब्लॉग को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, Subscribe कीजिएगा। भाई केकड़े पकड़ने में बहुत एक्सपर्ट है हमारे मामा। और एक मिला यहाँ पे, ये देखिए गाइस, सात आठ मिल गए। केकड़े की कड़ी बनाने जा रही है मेरी नानी, अभी बहुत ही बढ़िया बनाती है, मुझे पता है। मेरी नानी बहुत ही टेस्टी खाना बनाती है गाइस, तुम देख सकते हो। ये कुछ अलग अलग टाइप का मसाला है। अगर केकड़े उसको साफ किया गया है
खेकड़े की सब्जी बनाए म्हणा।
और स्मेल तो बहुत ही बढ़िया आ रहा है अभी से, स्मेल तो बहुत ही बढ़िया आ रहा है। नानी ने अभी बनाई है सब्जी, अभी हम खाना खाने के लिए बैठेंगे गाइस, बहुत ही मजा आने वाली है। नानी परोस रही है अभी हमको
मग टाक थोडं अंकल.
ती
तेवढे.
केकड़े की सब्जी और राइस, बहुत ही मजा आने वाली है गाइस। ये मेरा प्लेट में लेके जा रहा हूँ अभी, और ये मुझे पीने के लिए दे रही है, लेके आ रहे हो। ये रही गाइस केकड़े की करी और ये राइस। मैं एक बार पी के देखने वाला हूँ गाइस, कैसी मजा आने वाली है। वाह क्या टेस्ट भरी है भाई, एक नंबर टेस्ट है, एक नंबर। चलो अब मैं निकल रहा हूँ।
बरं लावतो.
गाइस नानी बाहर आई है, ये मेरी छोटी नानी, और ये तो पता है आपको ये मेरे नाना है।
<laughs> बहुत ही मस्ती करते हैं। जितना भी है गाइस उतने में खुश रहने वाली फैमिली गाइस, बहुत ही हैप्पी फैमिली है और सबको प्यार बांटते गाइस। मेरी नानी क्या दिख रही है मोबाइल में पता नहीं, अपना अपना देख के हंस रही है। देखता हूँ मैं क्या है। या लड़की की फोटो दिख रही है भाई के लिए। तो गाइस अभी मैं निकल रहा हूँ यहाँ से। फाइनली मैं पहुंच चुका हूँ मेरे घर में और ये ब्लॉग अपने इधर ही खत्म करेंगे गाइस। अगर ये ब्लॉग आपको अच्छा लगा तो इस ब्लॉग को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, Subscribe कीजिएगा गाइस। अपन मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।